दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जैसे मैंने ओटीपी डाला, ओटीपी डालते ही हमारे बैंक अकाउंट में हमारा पैसा आ चुका है। अब ये पैसा कैसे आया, किस तरीके से हमने अप्लाई किया, आपको इस वीडियो में पूरा कंप्लीट जानकारी शेयर करने वाला हूं। यूट्यूब फैमिली, अगर आपको भी LOAN की बहुत ज्यादा जरूरत है, अगर आप LOAN अप्लाई करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं जिस एप्लीकेशन से मैं अप्लाई करूंगा इस एप्लीकेशन से आपको इंस्टेंटली LOAN मिल जाएगा। एप्लीकेशन कौन सी है इसके बारे में सबसे पहले जानकारी दूंगा, क्योंकि पर्सनली जब मैंने इस वीडियो को बनाने से पहले इस एप्लीकेशन के बारे में रिसर्च किया, मुझे एप्लीकेशन बहुत ज्यादा पसंद आई। अब कौन से एप्लीकेशन में उसको दिखाऊं तो उसके लिए सिंपल से हम चलते हैं अपने प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पर आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है fibe. जैसा कि हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं fibe, तो आपको देखने को मिल जाएगी ये वाली एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन के डाउनलोड की बात करें, आप खुद यहाँ पे देख सकते हैं एक करोड़ से प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड है। रेटिंग की बात करें तो 4.4 की रेटिंग है। अब चलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके अबाउट वाले सेक्शन में। अबाउट वाले सेक्शन में आपको जानने को ही मिल जाता है भाई पांच हजार रुपए से लेकर के पांच लाख रुपए तक का LOAN आप यहां से ले सकते हो। और LOAN जैसा इन्होंने यहां पे लिख रखा ना, सिर्फ जस्ट टू मिनट के अंदर, मतलब दो मिनट के अंदर आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा, तो रियली में पैसा आ जाता है। देखो दोस्तों, मैं आपको यहां पर एक बात पहले क्लियर करना चाहूंगा, आप लोग मेरे पहले से वीडियो देख रहे हो, आपको खुद को पता होगा, जिस भी एप्लीकेशन के बारे में बताता हूं अगर वो सही है तो सही बताऊंगा, गलत है तो गलत बताऊंगा। मैं कोई पैसा लेकर के इनसे अच्छी अच्छी वाली बातें नहीं बताऊंगा, बल्कि जो एक्चुअल जानकारी आपके साथ वही शेयर करूंगा, वो आगे आपको और भी पता चल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ट्यूनर टाइम की बात करें तो तीन महीने से लेकर छत्तीस महीने तक का आपको टाइम मिल जाता है और हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस होता है। और दोस्तों यहाँ पे सबसे अच्छी बात तो यह है कि नो प्री क्लोजर चार्जेस, यानी कि अगर आपने LOAN ले लिया मान लीजिए छह महीने के लिए और आपको लगता है भाई मैं तीन महीने पे कर दिया और मेरे पास पैसा पूरा आ गया, मैं इसको क्लोज करवाना चाहता हूं, आराम से आप उसको तीन महीने वाला पेमेंट एक बार में दे करके क्लोज करवा सकते हो, उस पर कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। नहीं तो ज्यादातर क्या होता है बैंक और एप्लीकेशन इस पर चार्जेस लगा देते हैं अगर आपने एक साथ पेमेंट किया, अपने LOAN को क्लोज करवा रहे हो टाइम से पहले तो। और दोस्तों इस एप्लीकेशन का सबसे बेस्ट पार्ट जो मुझे लगा, मैं आपको खुद दिखाता हूं। यहां पर आप देखिएगा, यहां पर इन्होंने क्लियरली मेंशन कर रखा है कि अट्ठारह हजार प्लस करोड़ रुपया इन्होंने LOAN दे, दे चुके हैं अभी तक। और यहां पर अगर हम बात करें तो 5.7 मिलियन लोन्स इन्होंने डिस्बर्स किया हुआ है। इसके बाद देखेंगे 21 लाख प्लस हैप्पी कस्टमर हैं। ये वास्तव में जो कह रहे हैं ना, रियल में मिला। अब जब मेरे को LOAN तो मुझे विश्वास हुआ हाँ भाई ठीक कह रहे हैं ये। और अगर हम यहाँ पे बहुत सारे इन्होंने एग्जाम्पल दे रखा, हालांकि मैं आपको अंदर चलूंगा जब अप्लाई करूंगा वहां पे सारी जानकारी रियलिटी वाली भी शेयर करूंगा कि भाई कितना LOAN ले रहे हैं, कितना चार्जेस लग रहा है, कितने महीने के लिए मिल, मिल रहा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, सारी जानकारी शेयर करूंगा, ठीक है। और यहाँ पे इन्होंने बता रखा भाई क्राइटेरिया क्या है, मतलब एलिजिबिलिटी क्या है। तो एलिजिबिलिटी के लिए आप सैलरी पर्सन है तो आपको आराम से मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। आपकी एज इक्कीस इक्कीस से प्लस होनी चाहिए, मिनिमम सैलरी आपकी कम से कम पंद्रह हजार रुपए तो होनी ही होनी चाहिए। फाइनली इसको अप्लाई करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, अगर आपको अप्लाई करने में इंटरेस्टेड हो तो वीडियो देखने के बाद लगता है भाई लेना है तो उस पर सिंपल से क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। लिंक पे क्लिक करके आपने डाउनलोड कर लिया, सिंपल से आपको यहाँ पे ओपन पे क्लिक करना है। इसके जस्ट बाद यहाँ आने बाद आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है, यहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है और गेट स्टार्टेड पर अगेन क्लिक कर देना है। इसके जस्ट बाद देखेंगे आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालकर वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपसे कुछ परमिशन मांगी जाएगी, आप इन परमिशन को दे सकते हो क्योंकि ये जो एप्लीकेशन है वो आरबीआई रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, आप जाकर इनके अबाउट सेक्शन में भी रीड कर सकते हैं। इसके जस्ट बाद यहाँ पर आपको I agree पे क्लिक कर देना है।
इसके जस्ट बाद देखेंगे यहाँ पर आपको अलाउ अलाउ कर देना है। इसके बाद दोस्तों देखेंगे यहाँ पर बताया था कि आपको पांच लाख रुपए तक की लिमिट मिल सकती है। कितनी मिलेगी पांच लाख में से वो आगे हमें पता चलेगा। इसके लिए हमें तीन स्टेप कंप्लीट करने, जो कि पहला स्टेप है पर्सनल डिटेल का, दूसरा है दूसरे स्टेप में पता चलेगा हमें लिमिट कितनी दी जा रही है, तीसरे स्टेप में हमें अपने इस LOAN को, लिमिट को लेने के लिए अपनी केवाईसी को कंप्लीट करना पड़ेगा। फिलहाल अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे कंप्लीट एप्लीकेशन पे सिंपल से क्लिक कर देना है। इसके जस्ट बाद देखेंगे यहाँ पर दोस्तों हमसे बताया जाता है कि भाई सबसे पहले आप ये सेलेक्ट करो, जो पर्सनल डिटेल में अपना ये सेलेक्ट करो भाई आप यहाँ पे सिंगल हो मैरिड हो। इसके जस्ट बाद दोस्तों आपको अपने कंपनी का कंप्लीट एड्रेस डाल देना, जिसमें पिन कोड भी डाल देना, अपने सिटी का नाम वगैरह सारा कुछ आप डाल देंगे। इसके जस्ट बाद नीचे एक तरफ आएंगे, सबसे जरूरी चीज पूछी गई है कि भाई आपकी मंथली इनकम कितनी है। तो इन्होंने पहले क्लियर कर रखा है अपने एप्लीकेशन के अबाउट सेक्शन में कि भाई कम से कम पंद्रह हजार रुपए तो होनी चाहिए। पंद्रह हजार से जितना ज्यादा रहेगी उतना ज्यादा आपको LOAN का अमाउंट यहाँ पे मिलने के चांसेस रहेंगे। ठीक है, तो जस्ट हमने यहाँ पे अपना अमाउंट भी इंटर कर लिया। इसके जस्ट बाद देखेंगे फाइनली यहाँ पे फिर दोबारा समय बताया जाता है कि भैया पांच लाख रुपए तक की लिमिट मिल सकती है, लेकिन अभी भी यहाँ पर हमें अपने बैंक अकाउंट को डिटेल को वेरिफिकेशन करना है। इसके लिए सिंपल से नीचे क्या करना है, continue to provide bank statement वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे इसके बाद देखेंगे यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि भाई कौन सी ऐसी बैंक है जिस बैंक में अपने इस पैसे को लेना चाहते हो, या फिर अपनी सैलरी अगर आपकी आती है तो कौन सा ऐसा बैंक है। तो सिंपल से अपने उस बैंक को आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके जस्ट बाद देखें दोस्तों जो आपकी बैंक है उस बैंक को वेरिफिकेशन करने के लिए आपको दो तरह का ऑप्शन दिया जा रहा है। एक दिया जा रहा है नेट बैंकिंग का, दूसरा ये कहा जा रहा है कि भाई आप अपने स्टेटमेंट को, अपनी जो बैंक की जो भी ट्रांजेक्शन है उसकी स्टेटमेंट को भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। आप इन दोनों में से जो भी आपके पास बेस्ट ऑप्शन लगता है आप उसको यहाँ पे कर सकते हो। फिलहाल हम, हम यहाँ पर अपने नेट बैंकिंग के माध्यम से इसको वेरिफिकेशन करने वाले हैं। सिंपल से हम यहाँ पे नेट बैंकिंग पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद अपने बैंक हमने सेलेक्ट कर रखा है, यूजर आईडी और पासवर्ड डाल देंगे, नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके से जो हमारा बैंक अकाउंट डिटेल है वो वेरिफिकेशन हो जाएगी। ये भी ध्यान रखिएगा यहाँ पर सिर्फ बैंक अकाउंट ही नहीं वेरीफाई किया जा रहा, बल्कि आपके इनकम भी वेरीफाई की जा रही है, ध्यान रखिएगा आप। इसके जस्ट वजह से हमने नेक्स्ट पे क्लिक किया। अब हमें यहाँ पर फाइनल LOAN का अमाउंट दिखा दिया गया है, जो कि हमारे लिए पांच लाख रुपए में से सिर्फ पैंतालीस हजार रुपए ही दिखाया जा रहा है। अगर मैं ये कहता हूं कि भाई मेरी सैलरी मात्र पंद्रह हजार रुपए है और मुझे पांच लाख रुपए का LOAN दे दो, तो ये बिल्कुल भी नहीं देंगे। इनको पता भाई पंद्रह हजार कमाने वाला बंदा पांच लाख रुपए का LOAN लेगा तो भरेगा नहीं भरेगा, कैसे भरेगा ये भी पता नहीं चलेगा। तो इसलिए उसके हिसाब से इन्होंने LOAN यहाँ पे डिसाइड किया। पहली चीज। दूसरी चीज ये है आपका सिबिल, आपका सिबिल जितना अच्छा है LOAN का अमाउंट उतना ज्यादा आपको मिलने के चांसेस होते हैं। सो फाइनली दोस्तों आप देखेंगे जो पैंतालीस हजार रुपए है तो ये मैक्सिमम पैंतालीस हजार रुपए मैं ले सकता हूँ, लेकिन मिनिमम उसको मैं कम करके पांच हजार रुपए भी ले सकता हूँ। कहने का मतलब ये हुआ मुझे पैंतालीस से पांच हजार के बीच में कोई भी रकम यहाँ पे सेलेक्ट कर सकता हूँ। ठीक है, और जैसे कि मान लीजिए मैंने डिसाइड किया मुझे पैंतालीस हजार रुपए पूरे के पूरे ही चाहिए, तो सिंपल से मैंने पैंतालीस हजार रुपए सेलेक्ट कर लिया। चॉइस योर ट्यूनर टाइम जो नीचे दिया जा रहा है सिंपल उस पर क्लिक कर देंगे। अब हमें बताया जाता है कि भाई पैंतालीस हजार रुपए का अमाउंट है, छह महीने के लिए आपको टाइम दिया जा रहा है।
आठ हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे रुपये आपकी हर महीने की ईएमआई आएगी। जो पहली ईएमआई कब से स्टार्ट हो रही है, लास्ट ईएमआई कब जाएगी, इसके बारे में यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको डिटेल में बताऊं उससे पहले एक जानकारी और देना चाहूँ। नीचे की तरफ आएंगे, आपको दो बॉक्स दिखाई दे रहे हैं। पहले वाले बॉक्स में आपसे कहा था भाई चार सौ उन्नीस रुपए आपको यहाँ पर एक इंश्योरेंस लेना है, जिस इंश्योरेंस से अगर आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आपका LOAN का पैसा वो रिकवर कर लिया जाएगा इंश्योरेंस से। तो अगर आपको सही लगता है तो लीजिए, नहीं चार सौ उन्नीस रुपए लेने हैं, मुझे देने का कोई फायदा नजर नहीं आ रहा है। इसके नीचे देखें जो टर्म कंडीशन दिखाई जा रही है, आप उसको एक्सेप्ट करेंगे और जैसे आप नेक्स्ट वाले पेज पे जाएंगे तो आपको यहाँ पर आप बता दिया जाएगा कि फाइनली जो आपका LOAN का अमाउंट है वो है यहाँ पर पैंतालीस हजार रुपए और ये पैंतालीस हजार रुपए पूरे के पूरे आपके बैंक अकाउंट में आएंगे। ये सबसे अच्छी बात मुझे लगी। ऐसा नहीं भाई हमने पैंतालीस हजार रुपए LOAN के लिए अप्लाई किया, बयालीस तिरालीस हजार रुपए आपके बैंक अकाउंट में आए, बाकी वो पैसा काट लेंगे, ऐसा इन्होंने नहीं किया, बल्कि पैंतालीस हजार रुपए आपके पूरे पूरे बैंक अकाउंट में आ जाएंगे। अब रही बात यहाँ पे इन्होंने लगाया प्रोसेसिंग फीस और स्टैम्प ड्यूटी जो कि दो हजार तीन सौ उनसठ रुपया है, ये आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। अब आप सोच रहे हैं एक्स्ट्रा मतलब क्या हुआ, एक्स्ट्रा कहने का मतलब ये हो गया पैंतालीस हजार रुपए आपके बैंक अकाउंट में आ गए हैं और जो इन्होंने स्टैम्प ड्यूटी प्रोसेसिंग फीस लगाई है ये टोटल मिलाकर कितना बनता है सैंतालीस हजार तीन सौ उनसठ रुपए। जो आपका LOAN का अमाउंट हो गया वो सैंतालीस हजार तीन सौ उनसठ रुपए होगा। इंटरेस्ट जो आप पे करोगे सैंतालीस हजार तीन सौ उनसठ रुपए के ऊपर पे करोगे। तो ध्यान से आप समझ गए होंगे, ठीक है। अब इसके जस्ट बाद जैसे मान लीजिए हमें ये समझ में आया भाई ठीक है हमें इसको लेना ही है, सिंपल हम इसको ओके पे क्लिक कर देते हैं। इसके जस्ट बाद देखेंगे यहाँ पर हमें अपन, हमें अपनी बैंक डिटेल दिखाई जा रही है, जिस बैंक अकाउंट हमने यहाँ पहले वेरीफाई किया हुआ था, सेलेक्ट किया हुआ था, वो सारी जानकारी हमें यहाँ पे देखने को मिल गई है। फाइनली अब हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आया है। ओटीपी जैसे ही हमने डाला, अब फाइनली आप ऊपर साइड में देख सकते हैं कि हमारे बैंक अकाउंट में पैसे को क्रेडिट कर दिया गया। ये सबसे प्लस पॉइंट मुझे लगा कि भाई साहब आपने ओटीपी डाला और इंस्टेंटली आपके बैंक अकाउंट में ये पैसा आ गया, ये सबसे प्लस पॉइंट लगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं आपके बैंक अकाउंट में इस पैसे को आप ले पाएंगे और हर महीने की ईएमआई आपके इसी बैंक से डेबिट होती रहेगी। अब थोड़ा सा एक नजर और भी मार लेते हैं कि हम इनको जब पैसा जो दे रहे हैं कितना फालतू दे रहे हैं, थोड़ा मैं आपको एक बार कैलकुलेशन करके वो भी दिखा देता हूं। इसको कैलकुलेशन करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आठ हजार पांच सौ अट्ठानवे रुपए हमारी ईएमआई आ रही है, कितने दिन के लिए आ रही है, छह महीने के लिए। हम यहाँ पे इंटू सिक्स कर देते हैं तो यहाँ पे देखेंगे इक्यावन हजार पांच सौ अट्ठासी रुपए हम इनको टोटल पे कर रहे हैं छह महीने में, और हमारे बैंक अकाउंट में कितना पैसा आ रहा है पैंतालीस हजार रुपए। हम इसमें से पैंतालीस हजार रुपए इसको माइनस कर देते हैं, मात्र यहाँ पे छह हजार पांच सौ अट्ठासी रुपए हमसे एक्स्ट्रा लिया जा रहा है, वो भी छह महीने का हमें टाइम दिया जा रहा है। अब मैं आपसे कहना चाहूंगा, हमने कितने सारे LOAN यहाँ पर अप्लाई किए, आपने देखा होगा अगर हमें तीन तीन महीने के लिए, दो दो महीने के जब LOAN लेते हैं तो एक का दुगना पैसा भरना पड़ जाता है। मुझे वन ऑफ द best तरीका लगा इस एप्लीकेशन से LOAN लेने का। हालांकि मैं ये रिकमेंड नहीं कर रहा हूं आपको LOAN लेना है, बल्कि मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं जब आपकी फटी पड़ी है, जब कोई भी ऑप्शन ना मिले तब जाके आपको LOAN लेना है, चाहे यहां से लो, चाहे कहीं से लो, चाहे मेरे वीडियो लो, देख कर लो, चाहे कहीं से भी लो, लेकिन LOAN लेने से पहले जरूर सोच लेना मैं भर पाऊंगा अगर नहीं भर पाऊंगा, वास्तव मुझे इसकी जरूरत है या नहीं है, क्या मेरा इस LOAN को लिए बगैर भी काम चल सकता है, अगर चल सकता तो चला लेना, लेना मत। मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं कि अगर मजबूरी पड़ी, लेना पड़ा, तो ऐसे एप्लीकेशन है जिसके साथ आप जा सकते हो। मेरे को ठीक ठाक सी लगी, मैं बस आपको मैं ये जानकारी शेयर कर रहा हूं। अगर बातों से सहमत हो तो यार वीडियो को एक लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना।
आजकल कोई चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा, बस वीडियो देख के चले जा रहे हो, क्या बात है। प्लीज कमेंट करके बताना कि आपको यहाँ से LOAN मिला कि नहीं मिला, आपकी मिनिमम सैलरी कितनी है और आपका सिबिल सिबिल करंट टाइम में कितना है। और दोस्तों मुझे सिबिल से एक बहुत बड़ी बात याद आ गई, सिबिल में अगर आपके साथ कई सारे पंगे पड़े होंगे ना, भाई सिबिल आपका डाउन हो जा रहा होगा, इंक्वायरी लग रही होगी, फर्जी LOAN दिखाए जा रहे होंगे, अगर आपका जो LOAN रिजेक्ट हुआ, क्रेडिट कार्ड रिजेक्ट, आपको रीजन ही नहीं पता, अगर ये सब प्रॉब्लम आ रही है ना, तो भाई एक वीडियो आने वाली है, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उस वीडियो को जाकर जरूर देखिएगा, उसमें सारी प्रॉब्लम आपकी सोल्व हो चुकी है, क्योंकि आरबीआई एक बहुत तगड़ी सी गाइडलाइंस आई है जिसका फायदा हम सभी को मिलने वाला है। तो प्लीज उस वीडियो को भी जाकर चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। फाइनली अभी इस वीडियो को लाइक करके चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।